ओके, तो Polar coordinate के लिए क्या करना है, ये है पी आर कमा थीटा, ये है Polar coordinate. ओके, तो Polar coordinate ऐसे आता है। ओके, यहाँ पे रहेगा एक्स, यहाँ पे पी रहेगा, आर कमा थीटा, यहाँ पे थीटा रहेगा, ये आर, इसको हम Polar coordinate बोलते हैं। ठीक है, ये पर्टिकुलर पॉइंट को हम डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं। एंड ये इसमें एक्स एंड वाई आएगा और यहाँ पे पॉइंट एक्स कमा वाई, तो ये बनेगा cartesian coordinate. ओके, तो ये cartesian coordinate है। तो इसमें अगर यहाँ से कार्टेशियन से हमको इसमें कन्वर्ट करना है तो ये फॉर्मूला याद रखना है, r is equal to under root x square plus y square, tan alpha y by x, पहले अल्फा निकालो बाद में थीटा निकालो, थीटा जोड़ alpha in first quadrant, theta pi minus alpha second quadrant, theta pi plus alpha in third quadrant है, theta two pi minus alpha in fourth quadrant है। अगर positive side of y axis आएगा पाई बाय टू आएगा theta, negative side of y axis three pi by two आएगा, and positive side of x axis zero आएगा theta, negative side of x axis theta pi आएगा। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं ये सब कैसे यूज करना है। देखो अभी। ओके स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे 12th math trigonometric function exercise 3.2 question 2। First find polar coordinate whose cartesian coordinate ये दिया है, ये है कार्टेशियन पॉइंट या कोऑर्डिनेट भी बोल सकते हैं। तो ये है cartesian coordinate and यहाँ पे P R comma theta polar coordinate, तो उन्होंने एक्स कमा वाई दिया है, तो इसको हमको कन्वर्ट करना है ऐसे आर कमा थीटा में लेके आना है, आर निकालना है और थीटा निकालना है। तो यहाँ पे थोड़ा बेसिक कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको समझ में आएगा कि आर इजीली मिल जाएगा बट जो थीटा है इतना इजीली नहीं मिलेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे इस वीडियो पे अल्ट्रा इजी मेथड फॉलो करेंगे। थीटा के लिए कैसे निकालना है मैंने फॉर्मूला लिखा है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में थीटा is equal to alpha आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में theta is equal to pi minus alpha आएगा, third quadrant theta is equal to pi plus alpha, fourth quadrant theta is equal to two pi minus alpha. ठीक है, तो ये करते हैं अभी, देखो। ओके, तो x का वैल्यू रूट टू, वाई का वैल्यू रूट टू, यहाँ पे पुट करके पहले r निकालते हैं। ठीक है, ये बनेगा root two whole square plus root two whole square. तो एक्स का वैल्यू रूट टू यहाँ पे पुट किया, वाई का वैल्यू रूट टू, इसको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो कैलकुलेट करते हैं तो कितना आएगा, आर इज इक्वल टू ये आएगा अंडर रूट, ये हट जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा टू, यहाँ पे भी कैंसिल होगा बचेगा टू, ये आएगा root four is equal to two, right. तो हमको आर का वैल्यू मिल रहा है टू, ओके। तो हमको आर का वैल्यू टू मिल गया। तो अभी हमको क्या निकालना है, थीटा निकालना है। थीटा के लिए पहले अल्फा निकालो, उसके बाद थीटा निकालते हैं। तो वाई बाई एक्स है, वाई कितना है, वाई का वैल्यू रूट टू, एक्स कितना है, एक्स का वैल्यू भी रूट टू, राइट। कट हो जाएगा, ये बचेगा वन। तो हमको टैन अल्फा क्या आ रहा है, tan alpha is equal to one, tan alpha is equal to one आ रहा है। मतलब हमको पता है tan forty five is equal to one, तो वन के बदले में tan forty five को लिखना है, ठीक है। तो ये वन नहीं लिखना है, tan forty five लिखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में लिखेंगे तो ये बनेगा tan alpha is equal to tan forty five. पहले तो फोर्टी फाइव डिग्री में नहीं लिखना है, रेडियन में लिखना है। एंड फोर्टी फाइव डिग्री होता है पाई बाय फोर, तो ये डिग्री में नहीं लिखना है, ये आएगा पाई बाय फोर, ठीक है। तो अभी हमारा अल्फा का वैल्यू आ रहा है, therefore alpha is equal to pi by four. अब ये पॉइंट किस क्वाड्रेंट में है, ये पॉइंट कहाँ पे आएगा, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, प्लस प्लस दोनों प्लस है, फर्स्ट क्वाड्रेंट पे दोनों प्लस, यानी यहाँ पे आएगा थीटा is equal to alpha, बस ये याद रखना है। Therefore theta is equal to alpha, क्योंकि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट पे है इसके वजह से, ठीक है। Therefore theta is equal to pi by four. तो पी आर कमा थीटा क्या आएगा, आर का है टू, थीटा का है पाई बाय फोर। तो तुम्हारा फाइनल आंसर ऐसा रहेगा, ठीक है। तो आपका फाइनल आंसर ऐसा रहेगा, ठीक है। थीटा is equal alpha लेना है अगर पॉइंट फर्स्ट क्वाड्रेंट पे आए तो, ठीक है। तो ये है फर्स्ट का आंसर। तो अभी इसका वेरिएशन भी हो सकता है, अगर यहाँ पे पॉइंट ऐसा आया तो theta is equal to pi minus alpha लेना है। अगर यहाँ पे ये रहेगा तो थीटा, थीटा अल्फा नहीं आएगा, थीटा आएगा पाई माइनस अल्फा आएगा, ओके।
अगर दोनों नेगेटिव रहेगा, ये भी नेगेटिव रहेगा तो थीटा पाई प्लस अल्फा आएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। फर्स्ट क्वाड्रेंट पे थीटा अल्फा आएगा, सेकेंड क्वाड्रेंट पे theta is equal to pi minus alpha, third quadrant पे theta is equal to pi plus alpha, fourth quadrant पे theta two pi minus alpha. बस ये याद रखना है, ठीक है। तो आई होप फर्स्ट प्रॉब्लम समझ में, राइट। तो वेरी इजी है। और अभी हम सेकंड प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके ओके, तो अभी सेकंड प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे zero and one by two दिया है, तो इसको पी एक्स वाई लिखो, तो एक्स का वैल्यू जीरो आएगा, वाई का वन बाई टू। ये फॉर्मूला में पुट करके निकालना है, ठीक है। Zero square plus one by two the whole square, ठीक है। तो जीरो हट जाएगा, ये बचेगा one by two the whole square, ये कट हो जाएगा तो बचेगा वन बाई टू। तो आर का वैल्यू आ रहा है, तो आर का वन बाई टू आ गया। तो अभी ये पॉइंट किधर लाई कर रहा है, zero and one by two, zero and one by two lies on positive sides of y axis, point इधर है, ठीक है। अगर ऐसे आएगा तो थीटा का वैल्यू पाई बाय टू लेना है, ठीक है। तो ये है अल्ट्रा इजी मेथड, ऐसे कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे टेक्स्ट बुक में दिया रहेगा, दो मेथड दिया रहेगा, अल्फा पाई प्लस अल्फा, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख सकते हो आप, ठीक है। बस ये लिखना है, point lies on positive side of y axis, therefore theta is pi by two. तो आर का वैल्यू क्या मिला, आर का मिला वन बाय टू, थीटा का पाई बाय टू, ठीक है। तो बस ये है सेकंड का आंसर, वेरी इजी है, ठीक है। अगर पॉइंट नेगेटिव साइड पे आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया, अगर यहाँ पे आया तो negative side of y axis बनेगा, पॉइंट नेगेटिव साइड में आएगा, नेगेटिव साइड में आया तो theta is equal to three pi by two ऐसे आएगा, ये याद रख लो, ठीक है। तो positive side of y axis आएगा तो theta is pi by two, अगर नेगेटिव साइड में आया तो theta is three pi by two लेना है। ओके, आई होप ये आपको समझ में आया। एंड अगर ऐसा उल्टा आ गया, negative side of x axis आ गया, पॉइंट ऐसे रहेगा सपोज, सब पहले उसको लिखते हैं one by two and zero, तो अभी एक्स एक्सिस में आ रहा है, ये पॉइंट एक्स एक्सिस में आएगा और पॉजिटिव साइड में आएगा तो थीटा जीरो आएगा, theta is equal to zero, ठीक है। एंड अगर नेगेटिव साइड में आया, यहाँ पर नेगेटिव साइड में आया तो theta is equal to pi, ठीक है, तो ये अच्छी तरह दिमाग में फिट कर लो, क्योंकि आर आपको इजीली मिल जाएगा, ये फॉर्मूला है आर के लिए, बट थीटा इतना इजीली नहीं मिलेगा, उसको कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये शॉर्टकट मेथड यूज करके आप निकाल सकते हो। ठीक है, तो पॉजिटिव साइड में आएगा पॉइंट, तो theta is pi by two, positive negative side Y axis आएगा थीटा थ्री पाई बाय टू। अगर एक्स एक्सिस में आएगा positive side of x axis theta zero आएगा, पॉइंट इधर आए तो पॉइंट इधर आएगा, negative side of x axis theta is equal to pi लिखना है। ठीक है, I hope ये आपको समझ में आया। तो अभी हम थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके, अभी थर्ड प्रॉब्लम करते हैं। तो थर्ड प्रॉब्लम के लिए पहले पॉइंट को लिखो और इसके साथ कंपेयर करो, एक्स का वैल्यू वन आ रहा है, वाई का माइनस रूट थ्री। पहले आर निकालना है, तो Polar coordinate में याद रखो सबसे पहले आर निकालना है, बाद में थीटा। ठीक है, तो आर का ये फॉर्मूला है, तो यहाँ पे पुट करते हैं, क्या आएगा, अंडर रूट एक्स का है वन, वाई का है minus root three the whole square, minus three the root whole square, ये माइनस इसके वजह से हट जाएगा, minus one square and root three whole square, इसके साथ जाएगा, इसके साथ जाएगा, तो बनेगा वन इंटू इसका एक कट हो जाएगा, थ्री आएगा, तो इसका आंसर थ्री आएगा। ठीक है, तो ये आप ये बनेगा r is equal to root one plus three that is equal to root four that is equal to two. R का मिला, अभी थीटा निकालना है। ओके, तो हमको आर कितना मिला था, टू है, आपको याद है, तो आर, तो आर मिला। अभी हमको थीटा निकालना है। ठीक है, तो इसके लिए पहले टैन अल्फा लिखते हैं। Tan alpha is y by x, y कितना है माइनस रूट थ्री, एक्स कितना है वन, तो that is equal to minus root three. And आपको पता है टैन सिक्सटी होता है रूट थ्री, बट हम सिक्सटी नहीं लिखेंगे क्योंकि sixty is equal to pi by three radian में लिखना है, तो सिक्सटी नहीं लिखना है, तो tan pi by three is equal to root three, ये जगह में इसको फिट करना है। ठीक है, तो करते हैं, तो यहाँ से tan alpha is equal to minus root three आ रहा है, तो ये रूट थ्री को हटाना है। ठीक है, तो इसके बदले में हम लिखेंगे टैन पाई बाय थ्री। ठीक है, अभी पॉइंट, ये पॉइंट किसमें है, ये पॉइंट है फोर्थ क्वाड्रेंट पे। फोर्थ क्वाड्रेंट में थीटा क्या आएगा, ओके, तो point one comma minus three is in fourth quadrant, therefore theta is equal to two pi minus alpha. ठीक है, थीटा का ये वैल्यू आएगा फोर्थ क्वाड्रेंट पे। ठीक है, तो बट यहाँ से अल्फा क्या आ रहा है, अल्फा पाई बाई थ्री आ रहा है, right. So therefore alpha is equal to pi by three. तो बस यहाँ पे पाई बाई थ्री पुट करना है और सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पे ये बनेगा two pi minus pi by three, इसको इधर लाना है, ये बनेगा six pi minus pi upon three, ये आएगा फाइव पाई अपॉन थ्री। तो थीटा का वैल्यू आ रहा है फाइव पाई अपॉन थ्री, तो इसका वैल्यू इधर लिखना है फाइव पाई अपॉन थ्री, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर है। I hope आपको ये समझ में आया, ठीक है। बस ये अच्छी तरह याद रख लो। फर्स्ट क्वाड्रेंट में थीटा अल्फा बनेगा, सेकंड में theta pi minus alpha, okay, and third में theta pi plus alpha, fourth में टू पाई माइनस अल्फा आएगा, ठीक है। बस ये याद रखना है। I hope ये आपको समझ में आया। तो अभी हम नेक्स्ट प्रॉब्लम पे जाते हैं, ओके। तो अभी हम करेंगे फोर्थ प्रॉब्लम। तो पहले एक्स का वैल्यू लिखो, वाई का लिखो, फिर ये फॉर्मूला are निकालते हैं। तो r is equal to x का वैल्यू है three by two the whole square plus y का है three root three by two the whole square. अभी three by two the whole square कितना बनता है, नाइन बाई फोर, ठीक है। तो इसका आएगा नाइन बाई फोर, वो लिखते हैं। तो therefore r is equal to under root nine by four plus इसका कितना आएगा three root three by two the whole square, ये इसके साथ जाएगा नाइन, ये इसके साथ जाएगा स्क्वायर होगा फोर, ये इसके साथ जाएगा, अ, root three the whole square, cut हो जाएगा थ्री, ये थ्री आएगा ट्वेंटी सेवन बाई फोर, तो इसका आएगा ट्वेंटी सेवन बाई फोर, ठीक है। तो ये भी हो गया। अभी इतनों को ऐड करते हैं, ये बनेगा under root thirty six upon four, इसको कट भी कर सकते हैं, ये आएगा nine, so r is equal to three, R का वैल्यू थ्री आ गया। एंड थीटा मैंने क्या बताया था फर्स्ट क्वाड्रेंट में, tan alpha is equal to y by x, y क्या है three root three by two, ऐसे लिखो, एंड एक्स है थ्री बाई टू, टू कट होगा, ये कट हो जाएगा। So tan alpha is equal to root three बचेगा, बट रूट थ्री किस में फिट होगा आपको याद है, टैन सिक्सटी में फिट होगा, tan sixty is equal to root three, right. But हम सिक्सटी नहीं लिखेंगे, राइट। तो इसको हम क्या करेंगे, so therefore tan alpha is equal to tan सिक्सटी, ओके। तो मैडम हमको टैन सिक्सटी नहीं लिखना है, तो इसको हम पाई बाई थ्री में लिखना है, ठीक है, क्योंकि रेडियन में लिखना है, क्योंकि sixty degree is equal to pi by three, okay. तो हमको फाइनल आंसर क्या आ रहा है, आर कमा थीटा। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, ये कितने है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में theta is equal to alpha, तो अल्फा का वैल्यू क्या आ रहा है हमारा, अल्फा है, अल्फा है पाई बाई थ्री, राइट। तो theta is equal to alpha, okay, theta is equal to alpha, that is equal to pi by three. तो ये बनेगा आर क्या है थ्री एंड अल्फा, अ, थीटा क्या आ रहा है, theta is alpha that is equal to pi by three, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आया, बस ये अच्छी तरह याद रख लो, ठीक है, ओके। तो पाई बाई थ्री लिखना है।